हेलो बच्चों, तो CLASS 9th PHYSICS CHAPTER MOTION, ठीक है, और उसमें अभी तक हम पढ़ रहे थे एक्सेलरेशन क्या होता है, वेलोसिटी क्या थी, स्पीड क्या थी, कितनी टाइप होती है, डिस्टेंस क्या था, डिस्प्लेसमेंट क्या था। ये सभी कंसेप्ट कंप्लीट करने के बाद आज हम आगे नेक्स्ट कंसेप्ट पर आए हैं और वो है एक बहुत ही important concept, equations of motion. ठीक है, इक्वेशंस ऑफ मोशन। ठीक है, मोशन के लिए कुछ इक्वेशंस होती हैं तो इन्हें हम बोलते हैं इक्वेशंस ऑफ मोशन। क्लियर है? तो आज हम पढ़ेंगे EQUATION OF MOTION। तो क्या होती है EQUATION OF MOTION, कैसे इन्हें फाइंड करते हैं, इन EQUATION OF MOTION में किन किन का, अ, रिलेशनशिप होती है, मतलब क्या होता है इन इक्वेशन के अंदर, ठीक है। और इनके हमारे 9th class में दो मेथड्स हैं for finding, first is graphically and second is analytically, यानी फॉर्मूले से भी फाइंड कर सकते हैं। तो let's start EQUATION OF MOTION। तो EQUATION OF MOTION क्या होती है कि when a body is moving uniformly, ठीक है, uniformly constant acceleration, constant acceleration, ठीक है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रही है, then we can find the relation speed, displacement, time, ठीक है। तो हम इनका रिलेशन निकालते हैं और इन रिलेशन को ही हम बोलते हैं EQUATION MOTION, equations of motion. These relations are called equations of motion, ठीक है। तो आपकी जो इक्वेशंस ऑफ मोशन है वो 3 हैं, ठीक है। तो पहले हम लिख लेते हैं, बाद में उन्हें फाइंड करते हैं कि 3 इक्वेशंस कौन सी हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन है आपकी v is equal to u plus a t, ठीक है, फर्स्ट इक्वेशन है। सेकंड इक्वेशन है S is equal to U T plus half A T square and third equation है V square is equal to U square plus two A S. ठीक है, एक फोर्थ है जो अभी आपको नहीं पढ़नी है, अभी हम थ्री इक्वेशंस को ही सोल्व करेंगे। तो v is equal to U plus A T, S is equal to U T plus half A T square और v square is equal to U square plus two A S. ठीक है, आपको ये आनी चाहिए कि ये सिंबल्स किस किस के लिए यूज़ करते हैं। U क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है। U क्या है, इनिशियल वेलोसिटी। V क्या है, फाइनल वेलोसिटी। A है एक्सीलरेशन, S है डिस्प्लेसमेंट एंड T है टाइम। ठीक है, तो ये हमारी इक्वेशंस हैं, ये इनके सिंबल्स हैं और इनको हम इस टाइप से बोलते हैं। अब ये इनको हमें फाइंड करना है कि ये इक्वेशंस कैसे बनाई जाती हैं। तो ठीक है, let's find equations by graphical methods. तो सबसे पहले मेथड्स को हम लेते हैं ग्राफिकल मेथड्स। ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो EQUATION OF MOTION क्या होती हैं, ये रिलेशन होते हैं initial, final, displacement, time, acceleration का रिलेशन होता है। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं हम first method to find the equations of motion by graphical method. Graphical method, graph समझते हो, जैसे ग्राफ बनाते हैं आप मैथ वगैरह में ग्राफ बनाते हो, तो ग्राफिकल मेथड्स हम यहाँ ड्रॉ करते हैं, उससे पढ़ते हैं। तो सपोज करो कि let a body is moving, a body is moving with uniformly, uniformly accelerated motion, ठीक है, accelerated motion starting from position A with speed u and reach at point B with speed B. ठीक है, तो एक ऑब्जेक्ट है, बॉडी है कोई जो ए पोजीशन से चल रही है, you speed से स्टार्ट करा है इसने और कहाँ पहुँच गई, बी पर पहुँच गई। और किस स्पीड कैसी हो जाएगी भाई, पहले आप बताया था मैंने आपको, सबसे स्टार्टिंग में जो ऑब्जेक्ट चलता है तो इनिशियल स्पीड होती है, बाद में वो फाइनल स्पीड हो जाती है। इनिशियल होती है तो यू बोलते हैं और फाइनल होती है तो बी बोल देते हैं। तो let's the graph draw, that is x और वाई कोऑर्डिनेट ग्राफ, ठीक है, that is x and y, ठीक है, this is origin, that is zero. तो सपोज करो बॉडी यहाँ थी पहले ए पोजीशन पर और यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है, तो दिस टाइप का MOTION होगा, ठीक है, इस ऐसे ही ग्राफ आएगा, कांस्टेंट ग्राफ। और ये आपका पॉइंट हो गया बी, यहाँ पहुँच गई, ठीक है, आपसे पूछा है। और ये सपोज करो इसे यहाँ तक पहुँचने में कितना टाइम लगा है, इसे यहाँ तक पहुँचने में टी टाइम लगा है, क्लियर है, यानी जीरो और इसको मान लो ए बी सी, यानी ओ सी की वैल्यू क्या हो गई, टी। क्लियर है, ध्यान से देखिए ये टी है ओ सी, अगर हम इसे ऐसे यहाँ ड्रॉ कर लें तो ये भी क्या टी होगा। इस पॉइंट को आप दे दीजिए A B C and D, clear है। अच्छा देखिए ध्यान से, ये स्पीड कितनी, यहाँ पर क्या स्पीड थी इसकी यू, यहाँ पर क्या है वी, भाई टाइम के साथ स्पीड बढ़ी है, ये है वी। अच्छा देखिए यहाँ से, अगर ये यू है तो क्या ये भी यू होगा, देखिए भाई ये टी है, ये रेक्टेंगुलर बनना है तो ये यू है तो ये भी यू होगा। ये पूरा कितना है वी, तो ये वाला कितना होगा, इसे निकाल सकते हैं हम बी टी को, ठीक है। तो हम पहले नोट कर लेते हैं क्या क्या हमारे पास है इस समय पर। तो O A is equal to U, A D is equal to T, और ए डी किसके इक्वल है ओ सी के, और ये भी किसके इक्वल है सी डी के। क्लियर है भाई, ये यू, ये यू, ये टी, ये टी। चलो जी बहुत अच्छी। बी सी आपका बी है। अगर हमसे पूछे भाई बी डी निकालना है तो बी डी कैसे निकालेंगे? देखिए इस बी सी में से अगर हम सी डी को सब्ट्रैक्ट करेंगे, बी सी में से सी डी को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये वाला पार्ट मिल जाएगा हमें। तो इसका मतलब हम लिख सकते हैं B C minus C D, B C है बी और वो है यू, तो इसका मतलब बी डी की वैल्यू हो गई बी माइनस यू, ठीक है, दैट इज थीटा ले लेते हैं। अच्छा, इसको हम, इसको बच्चों हम स्लोप बोलते हैं, ठीक है। अभी स्लोप, अभी ये स्टार्टिंग नई चीज़ है, आप जैसे जैसे क्वेश्चंस करेंगे आप समझ में आ जाएगा। इसको क्या बोलते हैं हम, ये स्लोप होता है, स्लोप, ठीक है। एक्स वाई एक्सिस में अगर हम ऐसे लाइन खींचते हैं तो उसको हम क्या बोलते थे, स्लोप होता है रियलिटी में। अच्छा चलो एक्सेलरेशन निकालना है हमें, ठीक है, तो स्लोप के अकॉर्डिंग निकाल लेते हैं। ये स्लोप क्या बताता है, एक्सेलरेशन बताया था आपके ए बी, और कैसा एक्सेलरेशन था, कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। तो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू, ठीक है, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू आपने क्या पढ़ा है, change in velocity, change in velocity upon time, ठीक है। तो एक्सेलरेशन को ए से डिनोट करते हैं हम। चेंज इन वेलोसिटी क्या होती है, चेंज इन वेलोसिटी आपने पढ़ा है v माइनस यू, और टाइम क्या होता है t। अगर इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो v minus u is equal to A T, so v is equal to u plus A T, this is the first equation, ये आपने पढ़ी हुई है, ठीक है। अच्छा, और सेकंड टाइप देखिए, आप समझ में आ रहा होगा मैंने क्या बताया, ये स्लोप होता है, ठीक है, और जो स्लोप होता है वो हमेशा क्या होता है, टेन थीटा होता है। स्लोप को हम टेन थीटा देखते हैं, ठीक है। एक ट्रिग्नोमेट्री का फंक्शन आएगा भी आपके पास, उसे हम स्लोप लिखते हैं तो उसे हम बोलते हैं परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और ये परपेंडिकुलर है राइट एंगल में, ठीक है, ये राइट एंगल है तो ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, यानी इसको हम ऐसे भी लिख सकते थे कि जो स्लोप है हमारा परपेंडिकुलर क्या है आपका, b minus u upon t, और ये क्या बताता है, ये एक्सेलरेशन ही बताता है, v minus u upon t यहाँ पर, तो ये हो गया v minus u is equal to A T, so v is equal to u plus A T. चाहे आप इसे ऐसे कर लीजिए, चाहे आप एक्सेलरेशन का डायरेक्टिव फॉर्मूला बोल दीजिए कि acceleration is equal to change in velocity upon time. Clear है? तो फर्स्ट इक्वेशन आ गई आपकी। फर्स्ट इक्वेशन देखिए इस वाले ग्राफ से आ गई, दैट इज स्लोप, इस स्लोप से आपकी फर्स्ट इक्वेशन फाइंड हो गई। चलिए सेकंड इक्वेशन फाइंड करते हैं, कैसे करेंगे सेकंड इक्वेशन। चलिए सेकंड इक्वेशन के लिए जाना है, तो सेकंड इक्वेशन में देखिए इस फॉर सेकंड इक्वेशन देखिए क्या करना पड़ेगा हमें, आपको एरिया लेना है, area under area under curve, ठीक है, ये एक कर्व है और इसके अंडर का एरिया वो कहलाता है आपका डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। क्या होता है एरिया अंडर कर्व, क्या कहलाता है डिस्प्लेसमेंट। तो देखिए ये नीचे जो एरिया है इसे कैसे निकाल सकते हैं, तो उसमें देखो एक तो ट्रायंगल बना हुआ है और एक बना हुआ है रेक्टेंगल। तो अगर हम इन दोनों के एरिया को ऐड कर दें तो हमें ये डिस्प्लेसमेंट मिल, मिल जाएगा आपका, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे डिस्प्लेसमेंट जो है आपका, ये डिस्प्लेसमेंट, इस सेकेंड इक्वेशन किसकी है, डिस्प्लेसमेंट की ही है। तो डिस्प्लेसमेंट कैसे मिलता है, वो मिलता है एरिया अंडर कर्व। तो displacement is equal to area of triangle, triangle क्या बना हुआ है, ए डी बी या B O B A D, ठीक है, कैसे भी बोल लीजिए आप इसे, B A D plus area of rectangle. Rectangle क्या है, ये है आपका A O C D, A O C D. चलिए जी, डिस्प्लेसमेंट को किससे डिनोट करते हो, एस से। एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, one upon two base into height. One upon two base क्या है इसका, ए डी, और हाइट क्या है, B D, plus area of rectangle क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी ओ सी और इंटू सी डी। तो S is equal to one by two, A D को क्या लिखेंगे, टी, बी डी क्या है, B minus U, O C क्या है, टी, और सी डी क्या है, यू। तो टी यू या यू टी कैसे लिख लीजिए आप इसको। चलिए अब सेकंड इक्वेशन में यहाँ पर बस एक चीज़ आपको याद रखनी है कि जो सेकंड इक्वेशन है आपको याद है, मैंने इक्वेशन दिखाई थी आपको, तो S is equal to U T plus half A T square. तो देखिए इस इक्वेशन में ध्यान से देखिए कि इस इक्वेशन में बी नहीं है, फाइनल वेलोसिटी आ रहा इसमें, और यहाँ पर हम देख रहे हैं फाइनल वेलोसिटी है। तो अगर हम इस फाइनल वेलोसिटी को रिप्लेस कर दें, ठीक है, फाइनल वेलोसिटी को रिप्लेस कर दें, यानी इस बी की वैल्यू रख दें कुछ, तो हमें ये फॉर्मूला मिल जाएगा, बी रिप्लेस हो जाएगा। अब बी को रिप्लेस कैसे करेंगे, देखिए अभी आपने फर्स्ट इक्वेशन निकाली है, क्या निकाली थी first equation, v is equal to U plus A T. तो आप समझ गए कि क्या करना है, आपको b के प्लेस पर u plus A T replace करना है, b के प्लेस पर u plus A T replace कर दीजिए यहाँ से।
One by two T, V के प्लेस पर कर दीजिए U plus A T minus U plus U T. Clear हो गया। यू से you cancel कर दीजिए, हाफ टी की मल्टीप्लाई कर दीजिए इसमें, तो ये हो गया half A T square plus U T. Clear है। इसको सीधा कर दीजिए ऐसे यहाँ से U T plus half A T square. This is the equation second. ठीक है, इक्वेशन ये सेकंड है, S is equal to U T, S is equal to U T plus half A T square. Clear है। चलिए थर्ड इक्वेशन फाइंड करते हैं। थर्ड इक्वेशन, थर्ड इक्वेशन क्या बताती है, आपने देखा थर्ड इक्वेशन, देखिए थर्ड इक्वेशन बताती है V square minus U square is equal to two A S, या फिर हम इसको लिख सकते हैं V square is equal to U square plus two A S. ठीक है, यानी आपको वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, डिस्प्लेसमेंट का रिलेशन मिलेगा, बस टाइम नहीं है इसमें। तो देखिए थर्ड इक्वेशन को कैसे लेना है, इसी को एरिया अंडर कर्व भी लेते हैं। तो इसमें देखिए पहले अभी जो आपने निकाला था उसमें निकाला था एरिया ऑफ ट्रायंगल और एरिया ऑफ रेक्टेंगल। अगर ध्यान से देखें तो देखो ये एक फिगर ट्रेपेजियम भी है, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। तो now use for third, third equation में क्या लिखना है, area of trapezium, area of trapezium, trapezium बनना है ना, ये देखिए A O C D B, A O C D B. Area of trapezium क्या होता है, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम होता है आपका area of trapezium one by two sum of parallel side. Parallel side कौन सी है, देखो ओ ए किसके पैरेलल है, बी सी के, तो आप लिखोगे O A plus B C, sum of parallel side into non parallel. तो नॉन पैरेलल ये है, यानी हाइट है इसकी, इसको लिख लीजिए ए डी ले लीजिए चाहे ओ सी ले लीजिए, कोई परेशानी नहीं, किसी को भी लिख लीजिए, दोनों सेम है ए डी। तो S is equal to one by two O A की जगह पर यू लिखिए, बी सी की जगह पर वी लिखिए और ए डी की जगह पर टी लिख लीजिए। क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ भी वही चीज़ है, क्या है कि हमें यहाँ पर टी की नीड है नहीं। अब हमें टी की नीड नहीं है तो हमें टी को रिप्लेस करना पड़ेगा। टी को रिप्लेस कहाँ से करें, टी को रिप्लेस करते हैं हम फर्स्ट इक्वेशन से। यहाँ से टी की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं हम, ठीक है, यहाँ से टी की वैल्यू फाइंड कर लीजिए। तो v minus U is equal to A T, so T is equal to B minus U upon A. Clear है, T is equal to V minus U upon A. तो टी के प्लेस पर आप B minus U upon A put कर लीजिए। तो S is equal to one upon two V plus U V minus U upon A. आ गया समझ में? V minus U upon A. देखिए टू और ए क्या एलसीएम है, टू ए की इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू ए एस, ये हो गया आपका v प्लस यू और v माइनस यू. क्या हम इसे v square minus U square लिख सकते हैं? ये मैथ की आइडेंटिटी है, पढ़ी होगी आपने बच्चों कि a प्लस बी और a माइनस बी इनकी मल्टीप्लाई करें तो क्या आता है, A square minus B square. Clear है? ठीक हो गया A square minus B square. तो आपकी इक्वेशन थर्ड आ गई, B square minus U square is equal to two A S. तो ठीक है, ये था प्रोसेस आपका graphically method for equations of motion. ठीक है, इसके जो नेक्स्ट एक और प्रोसेस है वो है आपका फॉर्मूले बेस, जो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में लेकर सिखाएंगे। ठीक है, ये था आपका ग्राफिकली मेथड, इसकी प्रैक्टिस कीजिए जो आपके काम आएगा। और बेस्ट ऑफ लक, स्टडी करते रहें root of study के साथ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ओके।